इसको समझना थोड़ा कि गुरु जी बार-बार बोलते हैं कि मंदिर में जाकर जल चड़ाओ मंदिर में जाकर पूजन करो मंदिर में जाकर अशुपती वरत करो मंदिर में जाकर अराधना करो मंदिर में जाकर भगवान संकर को बेल पत्र चड़ा कर खाओ मंदिर में जाकर दुर्वा चड़ा कर खाओ मंदिर में जाकर भगवान को जल समर्पित करो गुरुदी ये क्यों नहीं करते कि गर में संकर जी का सिविलिंग है तो उसकी अराधना कर लो गर में जो सिविलिंग विराजमान है उसका पूजन कर लो उस पे चड़ी हुई बेलपत्र खालो मंदिर कही वर्णन क्यों आप ये बेलपत्री भगवान संकर को चड़ाएं ना चड़ाएं आप ये बेलपत्री भगवान संकर को चड़ाएं ना चड़ाएं आप दुरवा भगवान को चड़ाएं ना चड़ाएं मंदिर में जो शिवलिंग होता है मंदिर के अंदर जो शिवलिंग होता है वो इस्थीर होता है और गर में जो इस्थीर है क्या है उसको तो तुमने उठाया उठा के थाली में रखा इसनान कराया मंदिर में जो शिवलिंग रखा गया है वो इस्थापित है वो इस्थीर है इस्थापित शिवलिंग की एक महत्वता सबसे ज़्यादा होती है कि उस पे अगर बिलपत्री चड़े तो ठीक फूल चड़े तो ठीक सामगरी चड़े तो ठीक जल चड़े तो ठीक उसकी सबसे बड़ी महत्वता होती है कि जितने लोग उसका दर्शन करते है उनकी दरश्टी ही जब भगवान पर चड़ जाती है तो वो शिवलिंग सिद्ध होता चले जाता है और उसका फल हमें अधिक लिए उसका फल हमको अधिकता में प्राप्त होता है अब घर में जो शिवलिंग है घर में जो शंकर बगवान का शिवलिंग है छोटा सा उसके कितने लोग दर्शन कर रहे हैं आपने कर लिया पती ने कर लिया बच्चों ने कर लिया या घर में जो साथ ससुर है परिवार है कुटुंबह है उसने दर्शन कर लिया या आपके कोई महमान आ गए आपके कोई रिस्तेदार आ गए तो उन्होंने दर्शन कर ले, समझ लेना जर अच्छे से हो, अब घर के शिविलिंग पर परिवार वाले ही दर्शन कर रहे हैं, परिवार के लोग ही उसको दर्शित हो रहे हैं, दर्शन कर रहे हैं, पूजन कर रहे हैं, पर मंदिर का जो शिविलिंग होता है, कोई जरूरी नहीं है कि सब जाकर बेल पत्र चड़ाएंगे, सब जाकर फूल चड़ाएंगे, सब जाकर चावल चड़ाएंगे, या एक लोटा जल, सब जाकर चड़ाएंगे, अगर मंदिर का दरवाजा खुला हुआ है, और मंदिर के बाहर से भी कोई निकल कर जा रहा है, मंदिर उसको म ना दिखा और उसका चेहरा मंदिर की और मुड़ा तो उसकी दृष्टी का परशाद भगवन को चड़ चुका था भगवन उसको स्विकार कर चुका तेरे मंदिर में आना मेरा काम है और मेरी बिगडी बनाना तेरा काम आप उसके सामने से निकले आप उसकी चोखट पर से निकले और उसके सामने उसकी चोखट से जब आप निकले तो मात्र आपका मुख घूमा और उसने आपकी भक्ती को स्विकार कर लिए अब एक बात हमने पहले कही थी आप लोगों को ध्यान में है की नहीं है वैसे तो मुझे उम्मीद है कि 36 गड़ के लोग इटी जल्दी भूलने वालों में से नहीं है ठीक है आप लोगों को सुना होगा हमने कहा था कोई शिवलिंग जंगल में हो एकांत में हो जहां कोई नहीं जाता बोला था कि नहीं बोला था जहां कोई ना जाए केबल शिवलिंग है वहाँ कोई जाता ही नहीं है वहाँ कोई पहुचता ही नहीं है और आप वहाँ से निकल कर जा रहे हैं और आपने वहाँ पर एक लोटा जल समर्पित कर दिया या वहाँ सफाई कर दिया वहाँ भगवान की पूजन कर ली तो वो अधिक फलदाई होता ह उसका कारण क्या है लिंग पुरान करती है घर में जो शिवलिंग है उस शिवलिंग से ज़्यादा बलवान होता है मंदिर का शिवलिंग मंदिर के शिवलिंग से ज़्यादा बलवान होता है तीर्थ छेतर का शिवलिंग तीर्ट छेतर के शिवलिंग से ज़्यादा बलवान होता है किसी नदी सरोवर तलाब कुंड के पास का शिवलिंग नदी तलाब कुंड के पास के शिवलिंग से ज़्यादा बलवान होता है बन में एकांत में जंगल में पहाड परवत पर कोई शहर से दूरी पर गुप्त स्थान पर कोई शिवलिंग है वो बलवान होता है अब उस शिवलिंग के पास में जाकर आपने भूल से भी एक लोटा जल चड़ा दिया या कोई थोड़ा सा कपड़ा उतार कर आपने वहाँ थोड़ी सी सेवा कर दी तो उसका फल तो हजार लाग गुना तो मिला महाभरत की एक कथा है इसका प्रसंग महाभरत की कथा में भी मिलेगा और नर्सिंग पुराण में भी मिलेगा अगर आपको लगे किसी और वाले गुरुजी कौन सी पुराण में से बोल रहे हैं तो आप किसी ने पूछे तो बता देना नर्सिंग पुराण और महाभरत का यह पावन समभाद है एक बार पांडव जब बन के लिए जा रहे थे और पांडव जब बन के लिए जा रहे हैं पांडव बन की और प्रवेश्ट कर रहे हैं कुछ दिन पांडवों को मन में घुमते घुमते निकल जब पांड़ो बन में घुमते घुमते निकल गए तो दुरुपती एक पात्र लेकर जल भरने के लिए जा रहे थी अब दुरुपती जब जल लेने के लिए गई दुरुपती के केश खुले हुए थी सुन्दर भी थी वहीं पर एक देते अपने दोस्त के साथ जा रहे थी